दोस्तों, स्वागत है आप सभी का OnlyIAS के यूट्यूब चैनल पर। रिसेंट टाइम में कोविड नाइनटीन ने पूरी दुनिया की कलाई खोल दी थी, जहां हमें यह पता लगा था कि हम तैयार नहीं हैं ऐसी किसी मुसीबत के लिए, खासकर जो हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड है। जब कोविड नाइनटीन आया था उस समय हमारे पास कोई वैक्सीनेशन नहीं थी और आपने देखा होगा हर जगह लॉकडाउन और लोगों के मरने की खबर आ रही थी। अब ऐसी ही एक बीमारी, एक महामारी हमारा इंतजार कर रही है, that is superbug. वैसे तो नाम सुन के ऐसा लगता है कि जैसे कंप्यूटर का कोई प्रोग्राम हो, बट एक्चुअल में ये मेडिकल साइंस से ही रिलेटेड टॉपिक है, जिसे आप जीएस पेपर थ्री के साइंस एंड टेक टॉपिक से रिलेट कर सकते हैं। अब यहां आपको याद रखना है कि ये टॉपिक आपको मेंस और प्री दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं तो इसके बाद आपको सुपरबग टॉपिक के लिए कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इसमें क्या-क्या चीजें हम कवर करने वाले हैं, सबसे पहले हम जानेंगे कि सुपरबग होता क्या है, फिर हम जानने की कोशिश करेंगे कि सुपरबग फॉर्म कैसे होते हैं, फिर क्या मेजर्स लिए गए हैं गवर्नमेंट ऑफ India द्वारा और इंटरनेशनल लेवल पे इस सुपरबग की प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए, और लास्ट में हम जानेंगे वे फॉरवर्ड, जहां हम समझेंगे कि कैसे हम सुपरबग जैसी प्रॉब्लम को कम कर सकते हैं। अब इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक सुनहरा मौका लेके आए हैं हम, जहां पर आप बेसिक कॉन्सेप्ट्स के ऊपर अपने वर्क कर सकते हैं। छह फरवरी से हमारा एनसीईआरटी बैच स्टार्ट हो रहा है। अगर इस कोर्स के रिगार्डिंग आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें कॉल कर सकते हैं seven double zero seven nine three one nine one two पे। आइए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की और समझते हैं कि सुपरबग होता क्या है। दोस्तों, अक्सर देखा होगा हम सभी को कभी ना कभी तो बुखार होता ही है, और हम क्या करते हैं कि केमिस्ट के पास जाते हैं और केमिस्ट से दवाई लेके आ जाते हैं। अब अक्सर केमिस्ट क्या करते हैं, हमें जल्दी ठीक करने के लिए एंटीबायोटिक का कोर्स करवा देते हैं, और हम ज्यादा समझदार बनते हुए जैसे ही बुखार उतरा उस कोर्स को वहीं छोड़ देते हैं। अब कई बार इससे क्या होता है कि जो माइक्रोब्स हमारी बॉडी के अंदर थे ना, वो उस दवाई के अगेंस्ट रेजिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं, और इसी को कहा जाता है सुपरबग, क्योंकि अब इसके ऊपर वो मेडिसिन ज्यादा इफेक्टिव नहीं रही है। अब ऐसा होता कैसे है और क्या ये आपको सिर्फ मेडिसिन के केस में ही देखने को मिलता है या किसी और तरह से भी हो सकता है ये? आप एक बात समझिए, चार्ल्स डार्विन की एक थ्योरी थी जिसमें कहा गया था कि भाई जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो इवॉल्व करते रहते हैं over a period of time. जैसे मान लीजिए आज अगर हम इंसान की बात करते हैं तो पहले हम ऐसे नहीं थे, पहले हमारे पूंछ हुआ करती थी, हम झुक के चला, चला करते थे और मोर लाइक एक बंदर की तरह दिखते थे। बट आज हम टोटली अलग दिखते हैं because हम over a period of time evolve करे हैं।
तो ऐसे ही जो माइक्रोब्स हैं जैसे बैक्टीरिया, वायरस, फंगी, पैरासाइट्स, ये भी इवॉल्व करते रहते हैं। और जब ये इवॉल्व करते हैं तो जो ट्रेडिशनल मेडिसिन्स अभी हमारे पास अवेलेबल है इनकी ट्रीटमेंट के लिए, वो इनके ऊपर इनइफेक्टिव हो जाती है। मतलब अब वो उस मेडिसिन से ट्रीट नहीं हो सकते। ये नेचुरल वे है जिसके थ्रू एक आपका माइक्रोब रेजिस्टेंस डेवलप करता है against certain type of medicine. इससे बीमारी का रिस्क काफी बढ़ जाता है। लेकिन ये नेचुरल वे के अलावा आपके पास कुछ आर्टिफिशियल वे और भी हैं। जैसे एक तो मैंने आपको बताया कि आप प्रॉपर यूज नहीं कर रहे हैं तब भी ये चीज देखने को मिल सकती है। दूसरी चीज आपको ये याद रखनी है कि कई बार एनिमल हस्बेंड्री, खासकर पोल्ट्री सेक्टर में जहां मुर्गी का पालन होता है, उस सेक्टर में हम क्या करते हैं कि मुर्गी का साइज बड़ा करने के लिए, मतलब मुर्गा या मुर्गी का साइज बड़ा करने के लिए हम उन्हें एंटीबायोटिक खिलाते हैं, जिसकी वजह से वो इनडायरेक्टली हमारी बॉडी में एंटर करते हैं जब हम उनका सेवन करते हैं। अब इससे हमारे अंदर भी वो एंटीबायोटिक आता है और आगे चलकर उस एंटीबायोटिक के अगेंस्ट कोई भी बैक्टीरिया रेजिस्टेंस डेवलप कर सकता है। अब दूसरा तरीका एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड था। तीसरे तरीके में आप देखते हैं कि जो हम एग्रीकल्चर परफॉर्म कर रहे हैं उसमें भी कई बार सब्जियों का साइज बड़ा करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं इसी तरह के टीकों का, जिससे ये हमारी बॉडी में एंटर करती है। और आपने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा Environment में, bio magnification and bio accumulation, इसके थ्रू ये कहीं ना कहीं हमारी बॉडी में कंसोलिडेट होता रहता है और जो माइक्रोब्स हैं वो इनके अगेंस्ट रेजिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं। अब चौथा तरीका और है एक, जिसमें होता यह है कि मान लीजिए कोई दवाई बन रही है, कोई आपकी ऐसी फैक्ट्री है जहां पर फार्मास्यूटिकल के प्रोडक्ट्स डेवलप हो रहे हैं। अब जब ये प्रोडक्ट बन रहे हैं फार्मा के, तो इसमें क्या होता है कि जो वेस्टेज है India में, क्योंकि प्रॉपरली उन्हें मैनेज नहीं किया जाता, इस वेस्ट के थ्रू भी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है। जहां पर आप देखते हैं कि जो बैक्टीरिया, वायरस, फंगी और पैरासाइट हैं, ये over a period of time evolve करते हैं, अपने आप को चेंज करते हैं और जो मेडिसिन आपके पास अवेलेबल थी अब वो इन्हें ट्रीट नहीं कर पा रही हैं, यानी कि वो इनइफेक्टिव बन चुकी हैं। As per W H O top 10 अगर हम मेडिकल थ्रेट्स के बारे में बात करें तो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस उनमें से एक है। और मॉडर्न मेडिसिन जो कि कहीं ना कहीं बैकबोन है आज की डेट में हमारी सभी तरह के उपचार के लिए, वो इनफेक्टिव हो जाएगा अगर ये बीमारी बहुत लार्ज स्केल में फैलती है तो। कहा यह भी जाता है कि 2050 तक हर साल 10 मिलियन लोग मरेंगे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के कारण, और लगभग हर साल 7.5% का रिडक्शन देखने को मिलेगा लाइव स्टॉक के प्रोडक्शन में भी।
अब ये सिर्फ और सिर्फ लाइफ के लिए थ्रेट नहीं है। आप एक बात और समझे, इससे जीडीपी में भी नुकसान देखने को मिलेगा अराउंड 3.5% का। अब ये तो मैं आपको बता ही चुका हूं कि इनकी फॉर्मेशन होती कैसे है। वैसे दो प्रोसेस हैं इसके, नेचुरल और एंथ्रोपोजेनिक। जो डार्विन थ्योरी है वो नेचुरल वे को रिप्रेजेंट करती है और inappropriate use, extensive use in agriculture, then few new antibiotics और रेगुलेटरी बैरियर, ये एंथ्रोपोजेनिक रीजन है, जिसमें से आज की डेट में अगर हम बात करें रिसर्चर्स इतनी ज़्यादा रिसर्च नहीं कर पा रहे हैं या इतने ज़्यादा नए एंटीबायोटिक्स को ढूंढ नहीं पा रहे हैं, इसके कारण भी हमारी परेशानी बढ़ रही है। तो ये भी एक कारण है कि क्यों आज की डेट में हमारे लिए एक बड़ा खतरा है। दूसरी बात, India जैसी कंट्री में जहां पर रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इतना स्ट्रांग नहीं है, वहां पर भी ये बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। अब कोविड नाइन्टीन से हमें ये तो समझ में आ गया है कि भैया हमारे पास अगर वैक्सीन ना हो तो ये बहुत खतरनाक हो सकता है, और इसके लिए हमें ज़रूरत है कि गवर्नमेंट, Society और इंडस्ट्रीज हम सब एक साथ आएं और एक सोल्यूशन फाइंड आउट करें, जहां पर एक क्रॉस डिसिप्लिनरी सोल्यूशन ढूंढने की हमें ज़रूरत है, जहां पर हम साइंस और Society को एक साथ लेके चलें। अब साइंस को कैसे, साइंस में हम आर एंड डी कंडक्ट करें, हम कोशिश करें कि कैसे बेटर वे में हम रिसर्च कंडक्ट कर सके आने वाले टाइम के लिए दवाइयों के लिए। दूसरी चीज, Society की जिम्मेवारी ये है कि यहां पर इनअप्रोप्रिएट यूज जो हो रहा है इन मेडिसिन्स का, उसको हम रेगुलेट करने की कोशिश करें। देन एक कोलैबोरेटिव एफर्ट इस रिगार्ड में भी चाहिए कि भाई नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे सभी गवर्नमेंट एक साथ आए और इससे बेटर वे में हम इसको हैंडल कर पाएंगे। क्योंकि देखिए, एक कंट्री में अगर ये प्रॉब्लम आती है तो ये उसी में रिस्ट्रिक्ट होकर रहने वाली नहीं है। कोविड नाइनटीन में हमने देखा था कि भाई चाइना में ये बीमारी स्टार्ट हुई थी, बट एक्चुअल में इसका इंपैक्ट ग्लोबल लेवल पे देखने को मिला। तो हमें एक पॉसिबल अगर सोल्यूशन ढूंढना है तो उसके लिए सभी को साथ चलना होगा, क्योंकि हम रिवर्स नहीं कर सकते हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को और ना ही हम नेचुरल सिलेक्शन के प्रोसेस को एलिमिनेट कर सकते हैं। तो पॉसिबली हमें यही करना होगा कि एक साथ एक सोल्यूशन फाइंड आउट करने की कोशिश करें, और इसके लिए बहुत से नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे एफर्ट किए भी गए हैं। जैसे आपने रेड लाइन कैंपेन के बारे में सुना होगा। आप आज की डेट में केमिस्ट पे जाते हैं और कोई भी दवाई लेते हैं, अगर उसके ऊपर रेड लाइन आपको देखने को मिलती है, दैट मीन्स ये एक एंटीबायोटिक है और इसे आप तभी इस्तेमाल करें अगर आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे। इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पे भी हमने कुछ इनिशिएटिव लिए हैं, जैसे ग्लोबल एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। ये एक आर एन डी हब है जहां पर दुनिया के अलग-अलग देश खासकर जो जी ट्वेंटी नेशन है, क्योंकि ये इनिशिएटिव वहीं से निकल के आया है, तो ये कोशिश कर रहे हैं कि ये रिसर्च को कंडक्ट करके और मेडिसिन को डेवलप करें ताकि इस महामारी को हम रोक सकें, और India भी इसका पार्ट है, ये आपको याद रखना है। फिर डब्ल्यू एच ओ का एक टूल है, दैट इज अवेयर टूल। इसमें हम एक्सेस, वॉच एंड रिजर्व के ऊपर फोकस कर रहे हैं, जहां पर हम इंश्योर कर रहे हैं कि जो अवेलेबिलिटी है मेडिसिन की वो हम इंश्योर कर सकें। हम ये देखते हैं कि इन मेडिसिन का इम्प्रॉपर यूज ना हो, और लास्ट रिजॉर्ट के लिए हम कुछ मेडिसिन को रिजर्व भी करते हैं इसमें। तीसरा इनिशिएटिव जो आपको याद रखना है, that is one health global leader group. ये भी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के खिलाफ है, जो कि W H O, FAO and O I E ने मिलकर लॉन्च किया था, जिसमें मिसयूज और ओवर यूज को हम एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। लास्टली मैं आपको ये कहना चाहूंगा वे फॉरवर्ड में, देखिए prevention is better than cure. हम कोशिश करें कि हम प्रिवेंट कर सके anti microbial resistance, that will be very good, क्योंकि इम्प्रॉपर यूज को अगर हम रोक पाएंगे तो इससे हम प्रिवेंट कर देंगे इस बीमारी को फैलने से। साथ के साथ हमें सिलेक्टिव यूज के ऊपर फोकस करना चाहिए, जहां पर जब हम थोड़े बहुत बीमार होते हैं तो हम इस तरह के एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल ना करें, हम इसके ऊपर फोकस करें। हमें कोऑर्डिनेट करना चाहिए फार्मर और पोल्ट्री इंडस्ट्रीज के साथ, जहां पर हम स्ट्रिक्ट सर्वेलेंस करें इनका कि इस सेक्टर में इसका इस्तेमाल ना हो, ताकि हम बायो मैग्निफिकेशन और अक्यूमुलेशन को रोक सकें। अब एक बात मैं आपको यहां पर बता देता हूं, बायो अक्यूमुलेशन क्या होता है। जैसे मान लीजिए एक ट्रॉफिक लेवल पे कोई ऑर्गेनिज्म है, अगर इसके अंदर कोई केमिकल इकट्ठा होता है तो दैट इज बायो अक्यूमुलेशन. और जब एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में केमिकल ट्रेवल करता है, दैट इज बायो मैग्निफिकेशन. तो हमें इसको रोकने के लिए कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा फार्मर और पोल्ट्री इंडस्ट्री से, ताकि इन इंडस्ट्रीज में इसके यूज को हम रोक सकें। साथ के साथ हमें रोबस्ट सर्वेलेंस को मेंटेन करने की जरूरत है, जहां पर किसी भी तरह का दुरुपयोग ना हो इन मेडिसिन का। और भारत को ये चाहिए या पूरे विश्व को ये चाहिए कि वो आर एन डी में अपने निवेश को बढ़ाए, ताकि आने वाले समय में हम और बेहतर मेडिसिन को डेवलप कर सकें और इस महामारी से दुनिया को बचा सकें। कंक्लूजन में मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि भैया जो ये एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है, इसकी इकोनॉमिक कॉस्ट बहुत बड़ी है। हमने कोविड नाइनटीन में ये चीज देखी है, तो यहां पर हमें क्रिटिकली एग्जामिन करनी चाहिए अपनी पॉलिसीज को और कोशिश ये करनी चाहिए कि एक बेहतर पॉलिसी बनाएं, उसे थॉरोली इंप्लीमेंट करें और हमारी जो पॉलिसी हो वो वन हेल्थ पॉलिसी हो, मतलब कि ऐसा ना हो कि हम सेगमेंट्स में इसे ट्रीट कर रहे हो, हमें इसे होलिस्टिकली ट्रीट करना है ताकि आने वाले समय में हम ऐसी महामारी से दुनिया को बचा सकें। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।